Class tenth subjective question viral paper. Plaster of Paris बनाने की विधि का वर्णन करें, इसका उपयोग बताएं। प्लास्टर ऑफ पेरिस बनाने की विधि, जब gypsum C A S O four two H two O को 125 डिग्री सेल्सियस तक गर्म किया जाता है तो प्लास्टर ऑफ पेरिस का निर्माण होता है। उपयोग, मूर्ति यानी ढांचा बनाने में, शल्य चिकित्सा के पट्टी बांधने में, खिलौना बनाने में, सतह को चिकना करने में, सजावट के सामान बनाने में। धोने का सोडा एवं बेकिंग सोडा के दो दो उपयोग बताएं। धोवन सोडा, इसका उपयोग जल के अस्थायी कठोरता को खत्म करने के लिए किया जाता है। इसका उपयोग कांच, साबुन तथा कागज व्यवसाय में किया जाता है। बेकिंग सोडे के उपयोग, इसका उपयोग एंटासिड में किया जाता है। यह बेकिंग चूर्ण बनाने के काम आता है, जो केक के स्पॉन्जी एवं नरम बना देता है। हीरा और ग्रेफाइट के दो दो उपयोग लिखें। हीरा के दो उपयोग, कांच काटने में, आभूषण बनाने में। ग्रेफाइट के दो उपयोग, स्नेहक के रूप में, पेंसिल बनाने के काम में। साबुन और अपमार्जक में अंतर। साबुन और अपमार्जक में बहुत अंतर है। साबुन, यह उच्च वसा अम्लों को सोडियम लवण है। यह मृदु जल में सफाई के लिए उपयुक्त है। इसका जलीय घोल क्षारीय होता है। इसमें निर्बल शोधन क्रिया होता है। यह जल में कम घुलनशील है। अपमार्जक, यह लंबी श्रृंखला वाले सल्फोनिक अम्ल के सोडियम लवण है। यह मृदु तथा कठोर दोनों प्रकार के जल में सफाई के लिए उपयुक्त है। इसका जलीय घोल उदासीन होता है। इसमें प्रबल शोधन क्रिया होती है। यह जल में अधिक घुलनशील है। अम्ल और क्षार में अंतर। अम्ल वह पदार्थ है जिसका जलीय विलयन स्वाद में खट्टा होता है। अम्ल जल में एच प्लस आयन देता है। क्षारक, क्षारक वह पदार्थ है जिसका जलीय विलयन स्वाद में कड़वा होता है। क्षारक जल में ओ एच माइनस आयन देता है। पीएच स्केल क्या है? रक्त का पीएच मान लिखें। किसी विलयन में उपस्थित हाइड्रोजन आयन का सांद्रता ज्ञात करने के लिए एक स्केल विकसित किया गया है जिसे पीएच स्केल कहते हैं। रक्त का पीएच मान सात दशमलव चार होता है। लवण किसे कहते हैं? अम्ल और क्षार के बीच की अभिक्रिया से जो उदासीन पदार्थ बनता है उसे लवण कहते हैं। N A C L, N A two S O four. पदों को परिभाषित करें। खनिज, अयस्क, गैंग। पृथ्वी की परत में विद्यमान धातु युक्त ठोस पदार्थ खनिज कहलाता है। अयस्क, जिस खनिज से धातु प्राप्त करना सरल तथा आर्थिक रूप से लाभदायक हो उसे अयस्क कहते हैं। अयस्क में विद्यमान अशुद्धियों को गैंग कहते हैं।
भर्जन यानी जारण और निस्तापन में अंतर। जारण, इस प्रक्रिया में अयस्क को वायु की उपस्थिति में गर्म किया जाता है। यह सल्फाइड अयस्कों के लिए उपयुक्त होता है। निस्तापन, इस अभिक्रिया में अयस्क को वायु की अनुपस्थिति में गर्म किया जाता है। यह ऑक्साइड एवं कार्बोनेट अयस्कों के लिए प्रयोग होता है। वास्तविक प्रतिबिंब और काल्पनिक प्रतिबिंब में अंतर। वास्तविक प्रतिबिंब, यह वास्तविक किरणों के मिलने से बनता है। यह हमेशा वस्तु की अपेक्षा उल्टा होता है। इसे पर्दे पर प्राप्त किया जा सकता है। काल्पनिक प्रतिबिंब, यह काल्पनिक किरणों के मिलने से बनता है। यह हमेशा वस्तु की अपेक्षा सीधा होता है। यह इसे पर्दे पर प्राप्त नहीं किया जा सकता है। अवतल और उत्तल दर्पण में अंतर। अवतल दर्पण, इसका परावर्तक सतह अंदर की ओर धंसा होता है। इसका फोकस सामने और फोकस दूरी ऋणात्मक होता है। यह वस्तु वास्तविक और काल्पनिक दोनों प्रकार का प्रतिबिंब बनाता है। उत्तल दर्पण, इसका परावर्तक सतह बाहर की ओर उठा होता है। इसका फोकस पीछे और फोकस दूरी धनात्मक होता है। यह वस्तु केवल काल्पनिक प्रतिबिंब बनाता है। अवतल, उत्तल, समतल दर्पण के उपयोग। अवतल दर्पण का उपयोग दाढ़ी बनाने में, डॉक्टरी जांच में। उत्तल दर्पण का उपयोग साइड मिरर के रूप में, सड़क बत्ती के परावर्तक सतह में। समतल दर्पण का उपयोग सोलर कुकर के परावर्तक सतह में, ऐनक के रूप में। स्पेक्ट्रम यानी वर्ण पट किसे कहते हैं? श्वेत प्रकाश से प्राप्त रंगीन प्रकाश की पट्टी को स्पेक्ट्रम कहते हैं। टिंडल प्रभाव से आप क्या समझते हैं? किसी कोलाइडी विलयन में निम्बल निलंबित कणों से प्रकाश के प्रकीर्णन को टिंडल प्रभाव कहते हैं। प्रकाश के वर्ण विक्षेपण से आप क्या समझते हैं? श्वेत प्रकाश के अपने विभिन्न अवयवों में विभाजन को प्रकाश का वर्ण विक्षेपण कहते हैं। तारे क्यों टिमटिमाते हैं? ताप परिवर्तन के कारण वायुमंडल का घनत्व और अपवर्तनांक निरंतर बदलता रहता है। फलस्वरूप रात्रि में तारों से आने वाली किरणें अपवर्तन के कारण कभी अधिक तो कभी कम मुड़ जाता है, अर्थात आँखों में कभी प्रकाश अधिक और कभी कम पहुंचता है। इसी कारण तारे टिमटिमाते प्रतीत होते हैं।